हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका DEVI TECHNICAL CLASSES में स्वागत है। कल 12 अगस्त के दिन जो टेस्ट लिया था उसके वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड करने की बात हुई थी, तो वीडियो सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। आज एक बार फिर से ये टेस्ट, अ, रिपीट किए जा रहे हैं और एक्स्ट्रा टेस्ट भी आपको दिया जाएगा। अभी जैसे कि, अ, हम लोगों ने डिसाइड किया है कि लगभग 10 या 12 टेस्ट हम फ्री कराएँगे, जिसमें से 4 टेस्ट तो आपको 12, 13 और 14 को, 12 को 2 हो गए हैं जिनको मैं दोबारा अपलोड करूंगा ताकि जो लोग नहीं दे पाए थे उसे दे पाएँ, क्योंकि बाद में काफ़ी लोग जुड़े हैं, ठीक है। और 13 को बीएमसी यानी आज आपका बीएमसी का एक टेस्ट अपलोड हो जाएगा और 14 को सोम का। इसके अलावा अगले 2 या 2.5 महीने में फ्री टेस्ट 5-6 अपलोड होंगे, ठीक है जी। और हमने बाकी की प्लानिंग की है पेड टेस्ट के लिए, तो पेड टेस्ट जो है आपको लगभग 100 से सवा सौ पेड टेस्ट होंगे, जिसका 10% हमने फ्री किया था, तो आपको 10 या 12 टेस्ट आपके पास फ्री अवेलेबल हो जाएँगे। 4 टेस्ट आपके 14 अगस्त तक हो जाएँगे, बाकी 6 या 8 टेस्ट टाइम टू टाइम हम डाल देंगे इंफॉर्मेशन डाल करके। पेड टेस्ट की एक सीरीज स्टार्ट होनी है 15 अगस्त से, जिसमें कि अभी अच्छे रिस्पॉन्स को देखते हुए हमने टेस्ट की संख्या बढ़ा दी है। पहले ये था 10 टेस्ट थे 20 क्वेश्चंस के इरिगेशन के, अब 10 टेस्ट और दिए जा रहे हैं soil के, और एक टेस्ट मेजर और लिया जाएगा 120 क्वेश्चन का, उसी में ही जो लोग 15 अगस्त तक इसको परचेस करेंगे उनके लिए, ठीक है जी। द, एक टेस्ट मेजर और लिया जाएगा, यानी अब आपके पास 20 क्वेश्चन के 20 टेस्ट हो गए और एक टेस्ट हो गया आपके पास 120 क्वेश्चन का राजस्थान जेई के अकॉर्डिंग, ठीक है जी। तो आपको ये चीज़ें 120 रुपीज़ में मिलेगी जो स्टूडेंट नॉन डीटीसीएंस हैं, और जो डीटीसी के स्टूडेंट्स हैं उनको ये 60 रुपीज़ में पड़ेगा। तो आपको test series की अद-, अदर इन्फॉर्मेशन के लिए नंबर्स दिए हुए हैं, आप देखेंगे तो नंबर्स दिए हुए हैं, और मैं डिस्क्रिप्शन में भी नंबर्स डाल रहा हूँ test series की इंफॉर्मेशन के लिए। तो अभी मैं जो कल, अ, टेस्ट डाले थे उनके सॉल्यूशन डाल रहा हूँ। उसके अलावा कुछ लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा था कि टेस्ट किस तरीके से अटेम्प्ट करें, तो एक वीडियो मैं आपको उसका भी डाल दूँगा कि टेस्ट किस तरीके से अटेम्प्ट करेंगे, किस तरीके से आपकी रैंक शो होगी, ये वीडियो भी मैं आपको डाल दूँगा। चलिए शुरू करते हैं सॉल्यूशन को। तो सबसे पहले बात करें, क्वेश्चन है in, in the triaxial compression test the application of additional axial stress on the soil specimen produces shear stress on. जो ट्राइएक्सियल कंप्रेशन टेस्ट है उसमें अगर एडिशनल एक्सियल स्ट्रेस लगाते हैं तो वो कहाँ पर shear stress produce करता है, वो कहाँ पर shear stress produce करता है। तो देखिए सबसे पहले आपको पता है कि स्पेसिमेन जो होता है उसमें पहले कन्फाइनिंग प्रेशर लगाते हैं सिग्मा सी, फिर एडिशनल एक्सियल स्ट्रेस जो डेविएटर स्ट्रेस भी कहलाता है लगाया जाता है सिग्मा डी। तो सिग्मा वन हो जाता है sigma C plus sigma D और सिग्मा थ्री हो जाता है सिग्मा सी। और यहाँ पे जो मोहर सर्किल बनता है, देखिए मोहर सर्किल सिमेट्रिक होता है हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट, इसलिए जनरली सॉइल में, जनरली सॉइल में हम लोग, ये शीयर है, हाँ जी ये शीयर है टॉ, और ये है सिग्मा, ठीक है ना। एक बार मैं फिर से बना देता हूँ इसको, ये, अ, शीयर है और ये सिग्मा आपका नॉर्मल है, ठीक है। सॉइल में हम क्या करते हैं, सिमेट्रिक होने के कारण इसको सिर्फ एक तरफ बनाते हैं हॉरिजॉन्टल एक्सिस के। देखिए ये दो प्लेन है, माइनर और मेजर, यहाँ पर शीयर जीरो है, इसके अलावा बाकी सब पर शीयर अवेलेबल है, बाकी सब पर शीयर अवेलेबल है, मेजर और माइनर। यहाँ पे मेजर आपका हो गया हॉरिजॉन्टल प्लेन और माइनर हो गया आपका वर्टिकल प्लेन। तो इस मेजर और माइनर को छोड़ करके बाकी सब पर क्या रहेगा, बाकी सब पर शीयर रहेगा। तो देखिए क्या जवाब आएगा, देखिए क्या जवाब आएगा, ये आपके पास जवाब हो जाएगा, in the triaxial compression test the application of additional axial stress on the soil specimen produces shear stress on, तो जवाब हो जाएगा all planes except horizontal and vertical planes, all planes except horizontal and vertical planes. Second question, which of the following is a shallow foundation. तो देखिए pile foundation deep foundation, well foundation deep foundation है, पियर फाउंडेशन भी डीप फाउंडेशन है, सिर्फ राफ्ट फाउंडेशन ही है जो शैलो फाउंडेशन है, तो जवाब हो जाएगा राफ्ट फाउंडेशन। अगला, according to Coulomb's wedge theory the active earth pressure slides the wedge. देखिए कूलाम्स वेज थ्योरी के अकॉर्डिंग वेज किस तरीके से स्लाइड होता है, तो उसके लिए देख लीजिए। देखिए इसमें ये आपका रिटेनिंग वॉल हो गई और ये बैकफिल, ठीक है ना, ये बैकफिल हो गया, ये आपका इस तरीके से फेल्योर सरफेस स्लाइड होगा, ठीक है। ये अवे, एक्टिव में अवे होती है वॉल का मूवमेंट, ठीक है ना, एक्टिव में वॉल का मूवमेंट जो होता है अवे होता है, ठीक है ना, बैकफिल से। तो ये आ जाएगा डाउनवर्ड आउटवर्ड, डाउनवर्ड आउटवर्ड, ठीक है जी, डाउनवर्ड आउटवर्ड। तो देखिए इसमें क्वेश्चन में, देखिए इसमें क्वेश्चन में क्या आया आपके पास, down and outwards on a slip surface, ठीक है ना, down and outward on a slip surface. अगला, Terzaghi's bearing capacity factors depends on. देखिए टर्जागी के बियरिंग कैपेसिटी फैक्टर्स सिर्फ और सिर्फ एंगल ऑफ इंटरनल फ्रिक्शन पर डिपेंड करते हैं, ठीक है ना, सिर्फ और सिर्फ एंगल ऑफ इंटरनल फ्रिक्शन पर डिपेंड करते हैं। अगला question, if six metre high retaining wall retains dry sand of unit weight 18 kilonewton per metre cube and if the coefficient of earth pressure at rest, ये थोड़ा सा लैंग्वेज में हुआ है, earth pressure at rest is 0.5, then the lateral earth pressure at a depth of 6 metre will be, ठीक है। तो देखिए कैसे आएगा, तो, अ, देखते हैं इसको अपन।
देखिए यहाँ पर आपसे कह रहा है कि six metre high retaining wall है, ठीक है ना, six metre high retaining wall है और इसमें जो आपके पास soil है, ठीक है ना, ड्राई soil है, जिसका यूनिट वेट क्या है eighteen kilo newton per metre cube और के जीरो हमें दिया हुआ है पॉइंट फाइव। तो देखिए आपसे प्रेशर पूछा है, ठीक है ना, तो अपन इसका डायग्राम बनाते हैं तो ये आ जाता है के जीरो गामा एच, ये आएगा K zero gamma H. K zero कितना है, पॉइंट पाँच है, गामा कितना है, एटीन है, एच कितना है, सिक्स है। हाँ जी, इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं तो पॉइंट फाइव इंटू सिक्स हो गया, पॉइंट फाइव इंटू सिक्स हो गया हमारे पास थ्री, थ्री इंटू एटीन हो गया फिफ्टी फोर, ठीक है जी। तो ये हमारे पास जवाब आ गया फिफ्टी फोर, ठीक है जी, ये आपके पास फिफ्टी फोर रिप्लाई आ जाएगा इसका। तो देखिए आपके पास जवाब हो गया फिफ्टी फोर, ठीक है जी। आप देखिए अगर कोई यूनिट की बात कहता है तो प्रेशर है तो ये kilo newton per metre square में आएगा, ठीक है ना, ये प्रेशर है तो ये 54 kilo newton per metre square में आएगा, ठीक है। अगला what is the, what is the generally observed limitation of the plate load test. देखिए प्लेट लोड टेस्ट की छह लिमिटेशन है, size effect, scale effect, time effect, interpretation of failure load, reaction load, water table, ठीक है जी। ये छह हैं, इनमें से तीन अवेलेबल हैं, ठीक है ना, साइज, टाइम, स्केल। एक्चुअली क्या होता है कि जो प्रेशर बल्ब बनता है ना उसकी डिपेंडेंसी होती है साइज पे। अब प्लेट का तो अल, आ, मतलब छोटा हो जाएगा और फुटिंग का बड़ा हो जाएगा, तो वहां पे क्या है हमारे पास लिमिटेशन आ गई साइज की। स्केल इफेक्ट में क्या होता है, जैसे आप जानते हैं कि सैचुरेटेड क्ले जो होती है उसका तो क्या होता है कि जो अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी होती है वो प्लेट की साइज से इंडिपेंडेंट होती है, लेकिन जो कोहेशन लेस soil होती है ना वो प्लेट की साइज बढ़ने पर उसकी क्या होती है, अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी बढ़ती है। तो यहाँ पे स्केल इफेक्ट का भी आ गया आपका limitation. Time effect, plate load test तो क्या होता है शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, लेकिन आपको पता है कि जब बहुत लंबे टाइम तक लोडिंग लगाई जाती है क्ले पर तो कंसोलिडेशन का इफेक्ट आप जानते हैं, तो अल्टीमेट सेटलमेंट का फर्क आ जाएगा। तो यही वजह है कि ये तीनों ही इसकी क्या है लिमिटेशन है, और जवाब हो जाएगा ऑल ऑफ these. हाँ जी, फाई बराबर जीरो के लिए टरजागी की, टरजागी के अकॉर्डिंग एनसी की जो वैल्यू है वो होती है 5.7। किसी भी स्टैंडर्ड बुक में आप अगर देखेंगे तो आपको मिल जाएगा कि फाई इक्वल टू जीरो के लिए आपके पास ये वैल्यू आती है 5.7। हाँ जी, the square root of time fitting method is use to determine. जो स्क्वायर रूट टाइम मेथड है जो आपका किसके लिए यूज होता है, ये कोफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन को डिटरमाइन करने के लिए होता है, ठीक है। ये आपका टेलर के द्वारा दिया गया था। एक और मेथड है लॉगरिथमिक टाइम मेथड, ठीक है ना, जो कि कैसा ग्रांडे के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो ये दोनों कोफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन के डिटर्मिनेशन के लिए यूज होते हैं जी, ठीक है जी।
अगला, the water content of soil remains unchange during the entire test. भैया वाटर कंटेंट अगर आपको अनचेंज करना है तो आपको ड्रेनिंग नहीं देनी पड़ेगी। दो स्टेज होती हैं शीयरिंग में, आप शीयर टेस्ट में, एक तो होता है जिसमें नॉर्मल स्ट्रेस या फिर कन्फाइनिंग प्रेशर अप्लाई करते हैं, और सेकंड जो होता है उसमें आप, अ, क्या करते हैं, शीयर स्ट्रेस या फिर हम बोले डेविएटर स्ट्रेस अप्लाई करते हैं। तो दोनों में अगर आप ड्रेनिंग नहीं देते हो तो टेस्ट होता है यूयू टेस्ट, यानी अनकंसोलिडेटेड अनड्रेन टेस्ट। तो जवाब हो जाएगा अनकंसोलिडेटेड अनड्रेन टेस्ट। हाँ जी, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट जो होता है इंटैक्ट सैचुरेटेड क्ले के लिए होता है, ठीक है ना, इंटैक्ट सैचुरेटेड क्ले के लिए होता है जिसका फाई क्या हो, जीरो हो जी, ठीक है जी। तो ये जवाब हो जाएगा सैचुरेटेड क्ले। इंटैक्ट का मतलब है अखंड। हाँ जी, value of void ratio of soil mass can, तो देखिए आप, अ, वॉइड रेशियो क्या होता है, वॉइड रेशियो होता है volume of void to the ratio of volume of solids. तो आप जानते हैं वॉल्यूम ऑफ वॉइड कभी भी जीरो नहीं होता जी, कभी भी जीरो नहीं होता। और volume of void volume of solid से छोटा भी हो सकता है और वॉल्यूम ऑफ सॉलिड से बड़ा भी हो सकता है। तो यहां पर कोई भी वैल्यू हो सकती है जो जीरो से बड़ी हो, कोई भी वैल्यू हो सकती है जो जीरो से बड़ी हो। A soil sample has bulk density of 21 kilonewton per meter cube and water content 8%. देखिए यहां पर अपन बात करते हैं कि आपके पास बल्क डेंसिटी दी है 21 और वाटर कंटेंट दी है 8। तो अपन बात करते हैं, एक बार देखिएगा, देखिए आपको ड्राई डेंसिटी, गामा क्या कहता है, ड्राई गामा से पानी पी और बराबर में बैठ, ठीक है, पानी पी और बराबर में बैठ। भाई गामा होता क्या है आपका, गामा होता क्या है आपका डब्ल्यू बटे वी. हाँ जी, गामा होता क्या है डब्ल्यू बटे वी. और ये आप जानते हैं कि वेट जो हो गया सॉलिड का वेट और वाटर का वेट हो गया, सॉलिड का वेट और वाटर का वेट हो गया जी, ठीक है ना, ये जो वेट है सॉलिड का वेट और वाटर का वेट हो गया जी, ठीक है जी। अब यहाँ से अगर मैं ये, अगर यहाँ से मैं जो इसको वाटर के वेट को सॉलिड के वेट से मल्टीप्लाई करूं और सॉलिड के वेट का भाग लगाऊं, यहाँ से ये, ठीक है, ये सॉलिड का वेट है जी ये, ठीक है, बटे में वॉल्यूम, तो सॉलिड का वेट मैं कॉमन ले लूँगा, सॉलिड का वेट मैं अगर कॉमन ले लूँगा तो यहाँ से बच गया 1 और यहाँ से बच जाएगा डब्ल्यू डब्ल्यू बटे में डब्ल्यू एस जो कि होता है वाटर कंटेंट बटे में वी, ये हो जाएगा gamma D one plus W, ठीक है, गामा हो जाएगा gamma D one plus W. मैंने क्या किया, इस वाले वाटर कंटेंट से डब्ल्यू एस को मल्टीप्लाई किया यहाँ पे और डब्ल्यू एस से डिवाइड किया। डब्ल्यू एस कॉमन लूंगा तो ये वाला तो चला जाएगा बाहर, ठीक है, यहाँ 1 बचेगा और यहाँ पे आपका क्या बचेगा डब्ल्यू डब्ल्यू बटे डब्ल्यू एस। तो यहाँ से गामा डी कितना आएगा जी, यहाँ से गामा डी कितना आएगा जी, देखिए यहाँ से गामा डी आएगा, गामा बटे में वन प्लस डब्ल्यू। अब आपको पता है गामा दिया था ट्वेंटी वन और ये आपको दिया था एट परसेंट, तो डेसिमल में चेंज करोगे जी, डेसिमल में चेंज करोगे जी, डेसिमल में चेंज करोगे जी, तो आपके पास 21 डिवाइडेड बाय 1.08 आ जाएगा, 21 डिवाइडेड बाय 1.08 आ जाएगा। तो जैसे ही आप 21 डिवाइडेड बाय 1.08 करते हो तो आपके पास रिजल्ट आएगा, क्या आएगा जी, 21 डिवाइडेड बाय 1.08 करने पर आपके पास जवाब आ जाएगा 19.44। ठीक है जी, ये आपके पास जवाब आ जाएगा। तो ये आपके पास 19.44 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब आ गया। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। डेंसिटी इंडेक्स आप अच्छे से जानते हैं, ई मैक्स माइनस ई बटे में E max minus E minimum. अगर परसेंटेज में बदलना है तो 100 से और मल्टीप्लाई करेंगे। ई मैक्स आपका जो मैक्सिमम वाइड रेशियो है वो कौन सी स्थिति में मिलता है, लूजेस्ट कंडीशन में मिलता है जी, लूजेस्ट कंडीशन में मैक्सिमम। यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, ये आपका ये ई मिनिमम है, तो ध्यान रखिएगा ई मिनिमम जो होगा वो आपका मिनिमम वाइड रेशियो हो जाएगा। ऊपर वाला ई मैक्सिमम है या मिनिमम, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ठीक है जी, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हुई है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये आपका ई मिनिमम है, ठीक है, तो ये आपका ई मिनिमम हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ रहा हूं मैं बात पे अपनी। तो मिनिमम वाइड रेशियो कब आएगा, मिनिमम वाइड रेशियो कब आएगा, मिनिमम वाइड रेशियो का केस होगा आपका जब आपकी डेंसेस्ट कंडीशन होगी और ये नेचुरल वाइड रेशियो है, तो आंसर हो जाएगा इसका ए। ठीक है जी, आंसर हो जाएगा इसका ए। अगला आपको दिया है कि जो ओवन ड्राइड सॉइल मास है वो 200 ग्राम है, पिक्नोमीटर में प्लेस किया जा रहा है, ठीक है ना। मास, बोतल का मास, सॉइल का मास और वाटर जो होती है यानी डब्ल्यू थ्री सोलह सौ पाँच ग्राम है। ये ऊपर जो दिया है ना ये सीधा W two minus W one है 200 ग्राम। और आपके पास स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको निकालनी है और आपका पिक्नोमीटर और वाटर का जो वेट है, पिक्नोमीटर और वाटर का जो वेट है वो four, one four eight zero gram है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं एक बार, इसको सॉल्व करते हैं एक बार अपन। देखिएगा यहाँ पे, देखिए अपने पास डेटा क्या क्या है, डेटा क्या क्या है अपने पास W two minus W one दिया हुआ है 200, अपने पास डब्ल्यू थ्री दिया हुआ है, डब्ल्यू थ्री दिया हुआ है 1605 ग्राम, ये ग्राम में दिए हुए हैं, और डब्ल्यू फोर दिया हुआ है 1480। अपने पास फॉर्मूला जो है वो है स्पेसिफिक ग्रेविटी का W two minus W one Upon W two minus W one minus W three minus W four. ये हमारे पास फॉर्मूला है जी। जैसे वैल्यू रखोगे तो 200 बटे में 200 माइनस 125 यानी पिचहत्तर आ गया। ठीक है 200 बटे में पिचहत्तर आपका आ जाएगा 2.6666 यानी 2.67। ठीक है जी, ये अपने पास आ जाएगा। ठीक है, तो आपका इसका जवाब हो गया 2.67, 2.67। अगला क्वेश्चन है, a soil has bulk density of 17.6 kilonewton per metre cube and water content 10%. If void ratio remain constant then the bulk density for water content of 20% will be. ठीक है, एक आपको दिया है बल्क डेंसिटी 10% के केस में और 20% के केस में पूछी है। ठीक है ना, 10% के केस में दी है और 20% के केस में पूछी है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। आपको वॉइड रेशियो कांस्टेंट दिया है जी, आपको वॉइड रेशियो जो दिया है वो कांस्टेंट दिया है जी, वॉइड रेशियो का जो केस है वो कांस्टेंट है जी। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए आप जानते हैं कि भाई वॉल्यूम में क्या क्या है, वॉल्यूम टोटल वॉल्यूम, सॉइल के टोटल वॉल्यूम में क्या क्या है। एक तो है वॉइड और एक है आपके पास, एक तो है वॉइड और एक है आपके पास सॉलिड, तो V V plus V S. अब आपको कह रहा है कि वॉइड रेशियो कांस्टेंट है, यानी ना तो वॉइड बदल रहा है और सॉलिड तो अपन वॉल्यूम ऑफ सॉलिड तो अपन बदलते नहीं है एक सॉइल सैंपल के लिए, ठीक है ना। वॉइड आपका बदल नहीं रहा, यानी वी रहेगा कांस्टेंट, वी रहेगा कांस्टेंट, वी कांस्टेंट रहेगा, सॉलिड का वेट भी है कांस्टेंट, तो आपका गामा डी हो जाएगा कांस्टेंट। भाई गामा डी क्या होता है, सॉलिड का वेट बटे में वॉल्यूम, वॉल्यूम भी चेंज नहीं हो रहा, सॉलिड का वेट भी चेंज नहीं हो रहा। हाँ, वाटर जो है जुड़ेगा तो वाटर का वेट बढ़ेगा तो टोटल वेट बढ़ेगा, तो टोटल वेट में बदलाव आएँगे पर सॉलिड का वेट वही रहेगा, ठीक है जी। और वॉल्यूम में भी कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि वॉइड चेंज नहीं हो रहे। इट मीन्स जो वॉइड है शुरू में उसमें जो एयर और वाटर है, तो सेकंड कंडीशन में क्या है, एयर निकल करके उधर भी वाटर आ रहा है। तो पहले केस में तो वाटर कंटेंट कितना था, 10% था, दूसरे केस में वाटर कंटेंट कितना था आपका 20% था। थोड़ी देर पहले मैंने गामा डी का फॉर्मूला बताया था आपको, गामा डी वन बराबर है गामा डी टू, क्योंकि गामा डी चेंज नहीं होगा क्योंकि वेट ऑफ सॉलिड भी चेंज नहीं हो रहा और वॉल्यूम केस दिया है कि ई कांस्टेंट है, ठीक है जी। तो ये हो जाएगा gamma one upon one plus W one और gamma two upon one plus W two, ठीक है जी। तो गामा टू क्या होगा, gamma one upon one plus W one into में वन प्लस डब्ल्यू टू। अब आप वैल्यू रख दीजिए, 17.6 Divided by one plus W one कितना था? टेन परसेंट, ठीक है जी। और डब्ल्यू टू कितना था जी? ट्वेंटी परसेंट। तो बस सेवनटीन पॉइंट सिक्स इंटू में one point two divided by one point one, seventeen point six into में one point two divided by one point one, तो ये आपके पास जवाब हो जाएगा किसका, जो आपके पास बल्क डेंसिटी आएगी सेकंड केस में, ठीक है जी। ये होगी 19.2, 19.2, ये हो गया 19.2, ठीक है जी। तो ये आपके पास जवाब आ गया 19.2, ये आपके पास जवाब आ गया 19.2। देख लीजिए यहाँ पे आपको बोला है, ठीक है ना, आपको बोला है कि आपका जो वॉइड रेशियो है, ये वॉइड रेशियो कांस्टेंट है, ठीक है ना, वॉइड रेशियो जो है वो कांस्टेंट है। आगे बढ़ रहा हूँ जी। अब आपको दिया है in a soil deposit of two layer of equal thickness, thickness equal है, the permeability of first and second layer are in ratio of one ratio two, ठीक है ना, ये आपको दिया है वन रेशियो टू में है। The ratio of average permeability of horizontal direction to the vertical direction, तो आपसे रेशियो पूछा है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में, ठीक है ना, आपसे रेशियो पूछा है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में, ठीक है जी। तो अपन शुरू करते हैं इसका सॉल्यूशन। आपको एच वन बराबर एच टू दिया है, आपको एच वन बराबर एच टू बराबर एच दिया है, के वन आपके पास के है, के टू आपके पास टू के है, ठीक है ना, के टू आपके पास टू के है, ठीक है ना, के वन आपके पास के है, के टू आपके पास टू के है। हाँ जी, इक्वलेंट परमिबिलिटी जो आप निकालेंगे हॉरिजॉन्टल दिशा में, वो फॉर्मूला है K one H one plus K two H two upon H one plus H two. तो ये जैसे ही आप रखेंगे, ये जैसे ही आप रखेंगे तो ये हो जाएगा यहाँ पे के वन एच वन यानी के इंटू एच और के टू एच टू यानी टू के इंटू एच, तो K H plus two K H हो गया थ्री के एच, और नीचे हो जाएगा H one plus H two यानी टू एच, तो जवाब आ गया थ्री के बाई टू। ये तो आ गया हॉरिजॉन्टल की। अब बात करते हैं वर्टिकल की, तो मैं इसको रफ कर रहा हूं। तो बात करते हैं वर्टिकल की, तो वर्टिकल की क्या आएगी जी, वर्टिकल की देखिए इसका फॉर्मूला क्या है, इसका रेलवे में भी क्वेश्चन आया था, ठीक है ना, वो अलग था लेकिन आया था question. H one plus H two divided by H one बटे में K one plus H two बटे में के टू, ठीक है जी। तो एच वन आपके पास एच प्लस ये एच हो जाएगा, यहाँ पे H by K plus H by आपके पास आ गया टू के, ठीक है जी, एच प्लस के और आपके पास आ गया एच बाई टू के, ठीक है जी। तो यहाँ से देखिए आप ऊपर वाला तो हो जाएगा टू एच, यहाँ पे नीचे आ जाएगा टू के एलसीएम में, तो यहाँ पे थ्री, ये टू एच ये प्लस एच ये, तो थ्री एच हो जाएगा। यहाँ से एच से एच कैंसिल हो जाएगा, टू के ऊपर जाएगा तो फोर के बाई थ्री, ये आपके पास आ गया वर्टिकल का, ठीक है, ये आपके पास आ गया वर्टिकल का। तो हॉरिजॉन्टल आया था थ्री के बाई टू और वर्टिकल आया है फोर के बाई थ्री। तो आपके पास, आपके पास क्या होगा जी, आपके पास क्या होगा, दोनों का रेशियो क्या होगा जी। तो देखिए मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, दोनों का रेशियो बता रहा हूँ आपको। तो आपके पास के इक्वलेंट हॉरिजॉन्टल बटे में के इक्वलेंट वर्टिकल, के इक्वलेंट हॉरिजॉन्टल आपके पास कितना है थ्री के बाई टू और वर्टिकल कितना आया था फोर के बाई थ्री। के से के कैंसिल हो गया, थ्री ऊपर चला जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो three into three divided by four into two, तो ये हो जाएगा nine by eight, nine by eight, ठीक है जी, ये हो जाएगा नाइन बाई एट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Inorganic soil with low compressibility are represented by. भैया देखिए इनऑर्गेनिक सॉइल जो लो कंप्रेसिबिलिटी की होती है, दो ही सॉइल है अपने पास इस केस में, ठीक है ना। इनऑर्गेनिक की बात कर रहा है, एक तो है एम एल जिसको अपन बोलते हैं लो कंप्रेसिबल सिल्ट, और एक है C L low compressible clay, ठीक है ना। तो यहाँ पे सी एल ऑप्शन में नहीं है तो एम एल है, तो आंसर हो जाएगा एम एल। अगला, an unsaturated 100 centimeter cube sample of soil weight 190 gram, its dried weight is 160 gram. तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं अपन, अपन से वाटर पूछा क्या, अच्छा पूरा पढ़ता, वाटर कंटेंट पूछा है, तो अपन इसको पढ़ते हैं, इसको करते हैं सॉल्व। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं जी, एक मिनट, या चलिए नीचे इसको कर लेते हैं, ये हमें सॉल्व करने नहीं दे रहा यहाँ पे। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखिए सॉल्व कर लेते हैं। अपन को दिया है टोटल वेट, अपन को दिया है टोटल वेट, अपन को दिया है टोटल वेट, टोटल वेट दिया है 190 ग्राम, और ड्राइड सॉइल का वेट, तो ड्राइड सॉइल का वेट जो होता है वो आपके पास सॉलिड का ही वेट होता है 160 ग्राम। दोनों का जो डिफरेंस है, दोनों का जो डिफरेंस है वो वाटर का वेट होगा, ठीक है, क्योंकि टोटल वेट वाटर के वेट और सॉलिड के वेट से बनता है। तो आपके पास आ गया 30 ग्राम, ठीक है जी, आपके पास आ गया 30 ग्राम। अब अगर हमें बताना है, अब अगर हमें बताना है कि भाई वाटर कंटेंट कितना है, तो वाटर कंटेंट क्या होगा जी, परसेंटेज में तो होगा वेट ऑफ वाटर बटे में वेट ऑफ सॉलिड इंटू में 100, लेकिन ऑप्शन देख के लग रहा था डेसिमल में पूछा है, तो थर्टी बाई वन सिक्सटी जो कि आपके पास हो जाएगा पॉइंट वन एट एट।
तो ये आपके पास आ गया पॉइंट वन एट एट। अगला, in what direction of flow water should be in order to decrease the effective stress. देखिए मैंने इसका फेसबुक पे भी डाल दिया है प्रूफ। अगर आप अपवर्ड फ्लो होता है तो इफेक्टिव स्ट्रेस घटता है, और अपवर्ड फ्लो में इफेक्टिव स्ट्रेस घटते घटते जब जीरो हो जाता है कोहेशनलेस सॉइल जो सैंडी कंडीशन है, तो आप बोलते भी हैं उसे क्विक सैंड कंडीशन। तो मैंने इसका प्रूफ भी डाल दिया है, अपवर्ड डायरेक्शन में फ्लो होता है तो इफेक्टिव स्ट्रेस घटता है। हाँ जी, कंसोलिडेशन टेस्ट में अगर बोथ साइड ड्रेनेज अवेलेबल होती है तो आपसे पूछा है excess pore water pressure maximum कहाँ होगा। अगर कंसोलिडेशन टेस्ट में बोथ साइड ड्रेनेज अवेलेबल होती है तो कुछ डायग्राम इस तरीके का बनता है उसका, pore water excess pore water pressure का कुछ टाइम बाद, टी टाइम बाद, तो मैक्सिमम आता है सेंटर पर। हाँ जी, ये आपके क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको सॉल्व करके दे दिए, और आपसे ये कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमसे जुड़े और बेहतर क्वालिटी के लिए हमारा साथ दें। Thank you.